मित्रों, Microeconomics में गुड्स के अलग अलग प्रकार, डिमांड और सप्लाई के लॉज एंड इलास्टिसिटी वो समझ लिया। अभी हम लोग तीन लास्ट पिलर्स की बात कर लेंगे, मार्केट टाइप्स, production cost और consumption utility के कुछ कंसेप्ट्स। सबसे पहला अपना ये चैप्टर मार्केट स्ट्रक्चर। मार्केट का मतलब वो जगह जहाँ पर ग्राहक और बेचने वाला they meet and strike a deal. वो कोई ज्योग्राफिकल लोकेशन भी हो सकता है, जैसे अपनी सब्जी मंडी या शॉपिंग मॉल, कोई ऑनलाइन वेबसाइट भी हो सकती है, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन। आजकल तो व्हाट्सएप वगैरह के जरिए भी ड्रग्स और गलत कामों का व्यापार होता है, तो that is also one type of market. मतलब market does not require a geographical location, but वहाँ पर बायर सेलर उनके रिलेशन कंपटीशन के अनुसार मार्केट के अलग अलग प्रकार बनाए जाते हैं। For example perfect competition, monopoly, monopolistic, oligopoly and monospony. सबसे पहले Perfect competition वाला मार्केट, यहाँ पर बायर्स भी बहुत ज़्यादा होंगे और सेलर भी बहुत ज़्यादा होंगे। Product it will be homogeneous in nature और जिसके अलग अलग बहुत सारे सब्सटीट्यूट्स अवेलेबल हो, जैसे कि राइस, वीट। और क्योंकि ये एक Perfect competition वाला मार्केट है, मतलब कि नॉलेज, एंट्री, एग्जिट ये सब कुछ परफेक्ट होता, उसी के चलते इस मार्केट में मार्केटिंग का कोई कॉस्ट नहीं, सेलिंग का कोई कॉस्ट नहीं, क्योंकि हर एक आदमी को हर एक चीज़ पता है कि ये वाला चीज़ उसका इतना सप्लाई, उसके मुताबिक इतना भाव होना चाहिए, यहाँ पर ये उपलब्ध है नहीं है। As such perfect competition real life में वो एग्जिस्ट नहीं करता, but in first world countries ये माना जाता है कि राइस वीट उसका वहाँ पर होने वाला व्यापार it is nearly similar to a perfect competition, कि वहाँ पर मार्केटिंग सेलिंग का कोई कॉस्ट नहीं, एंट्री एग्जिट भी एकदम आसान है, कोई भी चाहे वो मुँह उठा के खेती कर सकता है, नहीं पसंद आया तो छोड़ के जा भी सकता है। और क्योंकि Perfect competition है इसलिए बेचने वाला व्यापारी he will not dictate the price, he will not be the price maker, he will be price taker. जो ग्राहक भाव देने को तैयार होगा उस दाम पे वो बेचने के लिए मान जाएगा। इसी के चलते Perfect competition में प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कैसी होगी, आप ये फॉलो करिए कि 10 रुपये में एक कॉर्न ये दाम चल रहा है and the customers are willing कि हाँ ये भाव हमको पसंद है, इसके ऊपर 10 रुपये के लेखे एक कॉर्न, दो कॉर्न, 3, 5, 7 जितना भी आप सप्लाई करोगे हम सारा खरीद लेंगे। लेकिन अगर आप बोलोगे कि 10 के बदले 11 रुपये पे कौन बेचना है, then buyer will not take a single quantity. इसलिए यहाँ पर Perfect competition में price elasticity of demand it will become a horizontal line. आगे Perfect competition समझ लिया, अब आते हैं Monopoly पर। Monopoly मतलब खरीदने वाले तो बहुत ज़्यादा हैं ग्राहक, बट बेचने वाला केवल एक ही है, जैसे कि इंडियन रेलवेज या इलेक्ट्रिसिटी। यहाँ पर उनका नेचर ऑफ प्रोडक्ट इस प्रकार का है कि क्लोज सब्सटीट्यूट्स या competitors are not available. For example ये थर्मल इलेक्ट्रिसिटी तो वो बस अपने घर के लिए तो वही जमती है, फिर हाँ उसका सब्सटीट्यूट बोल के वो आप सोलर और विंड, बट वो रात को चलेगी नहीं, पवन नहीं होगा तो नहीं चलेगी, like that. So close substitutes not available. Same way railway तो केवल भारतीय रेलवे एक ही है, उसके सामने मुकेश अंबानी या विजय माल्या की कोई अलग से पटरी या नहीं चलती है। सो लाइक that competition या क्लोज सब्सटीट्यूशन नहीं होता मार्केट। और इसी के चलते मैं ही एक बेचने वाला हूं तो उसे मार्केटिंग, एडवर्टाइजमेंट, ऋतिक रोशन, ऐश्वर्या राय कोई खर्चा नहीं लगता है। यहाँ पर knowledge entry exit it is restricted. जैसे कि रेलवे तो बस वो भारतीय रेलवे के अलावा कोई अपनी पटरी नहीं लगा सकता, बाय लॉ बाय नॉर्म से it is fixed. उसी प्रकार मान लो कोई इस प्रकार की दवाई है कि जिसका मैंने 20 साल के लिए पेटेंट करा दिया है, so you can not produce that thing, तो मेरा उस ब्रांड उस दवाई के ऊपर Monopoly बन गया। मतलब entry exit knowledge they are restricted. यहाँ पर आप समझ सकते हैं seller he is the price maker, जो व्यापारी है वही डिक्टेट करेगा मैं इस भाव पे चलाऊंगा, इस भाव पे काम करूंगा, वो आपका दाम, he will not take your price. और यहाँ पर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन भी संभव है, मतलब व्यापारी चाहे तो गरीब को एक दाम में बेच सकता है, वही चीज़ अमीर को अलग दाम में बेच सकता है। जैसे कि रेलवे में हम देखते हैं कि पैसेंजर्स उसका भाड़ा सस्ता रहता है, बट सामान फ्रेट को ट्रांसपोर्ट करना है तो उसका वो दाम अलग मांग सकते हैं। एंड लाइक that electricity में भी वो चाहे तो किसानों को सस्ते में दे सकते हैं और अमीर लोगों को लग्जरी बोल के ज़्यादा उस पर पैसा मांग सकते हैं। So that is possible. UPSC ने प्रश्न पूछा इस पर, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या होता है? कमोडिटी का दाम बढ़ने लगता है, ऐसी कोई सिचुएशन जहां कर एक ही प्रोडक्ट अलग अलग कस्टमर को अलग अलग दाम पे बेची जाती है। सब्सिडाइजेशन जब गवर्नमेंट करती है and government general decrease in commodity price. सही जवाब होगा बी, ऐसी सिचुएशन जहां एक ही प्रोडक्ट को अलग अलग कस्टमर को अलग अलग दाम पे बेचा जाता है, and that is observed in the monopoly. और एक प्रश्न पूछा गया, इनमें से कौन सी चीज नेचुरल Monopoly का एग्जाम्पल है? Airline, Indian Airlines, Delhi Jal Board, Delhi Transportation, Steel Authority of India. We have to go by elimination. <clears throat> Steel Authority of India, SAIL, तो क्या उसके सामने दूसरे कोई प्राइवेट स्टील मेकर नहीं है? Jindal and other many are available, तो ये नेचुरल Monopoly नहीं है। दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन, तो क्या उसके सामने प्राइवेट बस टैक्सी वगैरह नहीं चलता है? चलता है, so that is also eliminated. Indian Airlines, तो क्या उसके सामने ये जेट एयरवेज, इंडिगो एयरलाइंस नहीं चल रही? चल रही है, so A is also eliminated. So we are left with the answer Delhi Jal Board.
That is an example of natural monopoly. दूसरी हिंट के हिसाब से चले, नेचुरल Monopoly उसको बोलते हैं जहां पर the initial cost of distribution is very high. वो रेलवे हो सकता है, अपना गटर का पाइपलाइन, बिजली का pipeline and something like that. So Delhi Jal Board, it is an example of natural monopoly. हाँ, उसमें भी लोग तिकड़मबाजी करते हैं कि वो तो प्राइवेट वाले भी मिनरल वाटर की बॉटल्स वगैरह बेच रहे हैं, बट आप समझिए कि घर चलाना, इंडस्ट्री चलानी, तो उसके लिए जितना पानी चाहिए वो तो जल बोर्ड का व्यवस्थित कनेक्शन लेने के ही हो सकता है। वो रिक्शा में एक कैरबा भर के आए उससे हमारा काम नहीं हो सकता। So Delhi Jal Board, that will be the answer. अब ये Monopoly एज सच इकोनॉमी के हित में नहीं, क्योंकि वहाँ पर कंपटीशन नहीं तो एक्सीलेंस कैसे आएगा, प्राइस वो लोग अपनी मनमानी करेंगे। तो Monopoly के सामने लड़ने के लिए सरकार ने पहले monopoly restrictive trade practices act MRTP बनाया था। फिर इसमें कुछ खामियां थी तो उसे दुरुस्त करने के लिए कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग बनाया गया, उसका कानून 2002 में। और क्योंकि कानून के जरिए ये चेयरमैन बना है DK Sikri, so will say कि it is a statutory body. ठीक है, Perfect competition समझ लिया हमने, Monopoly समझ लिया। अभी Monopolistic कंपटीशन, यहाँ पर खरीदने वाले ग्राहक बहुत ज़्यादा होते हैं, सेलर भी बहुत ज़्यादा होते हैं, बट उसमें से हर एक कोई प्रोडक्ट का डिफ्रेंशिएटेड वर्जन बेच रहा है। जैसे कि बिस्किट तो Tiger, Britannia, Parle G and like that. उसी प्रकार टूथपेस्ट, जीन्स, शैम्पू, साबुन सभी में। तो मतलब कि एज सच प्रोडक्ट साबुन बोल के तो हाँ एक, बट उसके अंदर डिफ्रेंशिएटेड वर्जन बहुत सारे होते हैं। And this individual player they have monopoly over that particular brand, कि निरमा है, लक्स है, इमामी एंड सो ऑन। और उस ब्रांड के सामने खरीदारों की up to a level loyalty रहती है। तो अगर पार्ले जी जिनको पसंद है तो वो 10 रुपये की जगह 11 रुपये 12 रुपये हो जाएगा, फिर भी वो लोग उसी को खरीदेंगे। बट हाँ, it is up to certain level only. फिर वो सीधा 15-20 रुपये कर देगा, then this customer will shift towards Tiger biscuit या XYZ thing. और यहाँ पर मार्केटिंग सेलिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है, आपने भी टीवी में बहुत सारे विज्ञापन देखे होंगे, टूथपेस्ट, बिस्किट, जीन्स सभी में। यहाँ पर knowledge entry exit it is relatively free, unrestricted. कोई भी मुंह उठा के अपनी टूथपेस्ट की कंपनी खोल सकता है, या फिर कि ये कोचिंग के अंदर हमको ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। There is no knowledge entry exit, कोई भी आ सकता है, it is very free. यहाँ पर सेलर, बेचने वाला, he is a price maker up to a certain level, जहाँ तक कि लोगों की ब्रांड लॉयल्टी उस पर विश्वास रहे। उसके बाद वो मतलब कि up to a level he will be a price maker, not a price taker. अब हम लोग ग्राफ पे आप देखो, प्राइस वर्सेस क्वांटिटी डिमांडेड, तो Perfect competition में हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है, उससे जरा नीचे आएंगे तो Monopolistic, और उससे भी नीचे आएंगे तो Monopoly. Monopoly के अंदर ये price elasticity of demand will be relatively, मतलब कि इन इलास्टिक टाइप का रहेगा। और अंत में मान लो कि पानी के उत्पादन के ऊपर कोई कंपनी की Monopoly हो जाए तो उसका ग्राफ कैसा दिखेगा? फिर वो पानी 10 रुपये में बेचे, 20 रुपये में, 30 रुपये में, हमको अगर दिन में 30 लीटर चाहिए तो चाहिए ही चाहिए, right. So in that case it will be a horizontal line. Perfectly inelastic goods के ऊपर Monopoly हो तो उसका इस प्रकार से ग्राफ दिखेगा। अब ये इलास्टिसिटी में आपको अभी जम ना रहा हो तो आप पुरानी वीडियो, पुराना जो इसके पहले वाला पार्ट वापस से देख लेना। आगे बढ़ते हैं। Perfect competition, monopoly, monopolistic वो समझ लिया। अभी Oligopoly, Oligopoly मतलब यहाँ खरीदार ग्राहक बहुत सारे हैं बट बेचने वाले वो बहुत कम हैं और उनके बीच भी आंतरिक स्पर्धा रहती है। उसके क्लोज सब्सटीट्यूट पॉसिबल, हाँ फॉर एग्जांपल ये कार इंडस्ट्री में हमको देखने को मिलता है। तो मारुति तो हाँ ये Alto, Nano and XYZ things, right. Interdependence भी इनका आपस में होता है। मान लो कि मारुति वाला अपनी गाड़ी के साथ फ्री एक्सीडेंट इंश्योरेंस बेच रहा है तो होंडा और इन सबको भी ऐसा कुछ करना पड़ेगा। इधर price cutting, price wars, marketing cost, selling cost, हाँ बहुत तीव्र होता है। आजकल आपने देखा होगा बाजार में बॉल पेन की वैरायटी कम है, गाड़ियों की वैरायटी ज़्यादा है। यहाँ पर knowledge entry exit it is relatively tough. अगर मुझे अपनी कार की कंपनी शुरू करनी हो तो initial investment cost will be very high, land acquisition करना है, बैक एंड में स्टील, ग्लास, रबर इन सभी इंडस्ट्री के साथ टाइप करना पड़ेगा और गाड़ियाँ मैंने बना भी दी तो नीचे डिस्ट्रीब्यूटर सप्लायर के साथ टाइप करना पड़ेगा, right. So knowledge entry exit it is tough. यहाँ पर seller as such it is considered कि Oligopoly में seller is price maker not a price taker. जैसे कि एक नैनो गाड़ी अपने लाख रुपए में मिलती है, अदरवाइज बाकी सभी गाड़ियों की आप देखो 3 लाख, 5 लाख, 8 लाख की रेंज में चल रहे हैं और ऐसा भी नहीं कि उसमें बहुत जल्दी कोई फ्लक्चुएशन आ जाता है, अचानक से गाड़ियाँ सस्ती। So they are controlling the prices. और but as such there is internal competition. हम देखते हैं बहुत सारे विज्ञापन, सेलिब्रिटी एंडोर्समेंट होता रहता है। यदि ये जो फ्यू सेलर्स हैं वो आपस में एक गैंग बना लें और ये तय करें कि we will restrict the output to control the prices, तो उसे हम बोलेंगे कार्टेलाइजेशन। जैसे कि ओपेक ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री का कार्टेलाइजेशन है, उनको जब लगेगा कि बाजार में ऑयल का दाम कम हो रहा है तो वो अपना आउटपुट कंट्रोल कर लेंगे ताकि वापस सप्लाई डिमांड के हिसाब से दाम स्थिर हो जाए। सो Oligopoly इस प्रकार से एक चीज़ वहाँ कंपटीशन होता है बट वो आपस में कंपटीशन बंद करके आउटपुट रिस्ट्रिक्ट करे, then will say कि कार्टेलाइजेशन हो रहा है। Last type Monospony. Monospony मतलब जहां पर बेचने वाले बहुत ज़्यादा है बट खरीदने वाला एक ही है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप machine gun, jet, fighter plane ऐसा कुछ बना रहे हो तो सरकार एक ही खरीदने वाली है। उसी प्रकार रेलवे के कोच, वैगन, सीट, कुर्सी ऐसा कुछ आप बना रहे हो तो खरीदने वाला एक इंडियन रेलवे ही है। So that is called monospony. Monopoly मतलब बेचने वाला एक एंड Monospony मतलब खरीदने वाला केवल एक। ये Monospony की पूरी विभावना डॉक्टर जोआन रॉबिन्सन ने दी थी। ये मैडम अपने भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह और इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन, इन दोनों की टीचर रही थी कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड सम यूनिवर्सिटी। खैर इतना बैक एंड डिटेल में कि Monospony की व्याख्या किसने दी थी, जॉन रॉबिन्सन, वो स्टाफ सिलेक्शन में कई बार पूछते हैं, बट अपार्ट फ्रॉम that अपनी UPSC के लिए इतना बहुत काम का नहीं है। खैर, सो Monospony मतलब बेचने वाले बहुत ज़्यादा हैं, खरीदने वाला केवल एक है। यहाँ पर product it is homogeneous for a particular use. मान लो रेलवे के अंदर लगाने के लिए वो कुर्सियाँ कुशन वाली, वो अगर कोई 3-4 कंपनियां बना रही हैं तो उसका एक ही बायर होगा इंडियन रेलवे, क्योंकि there is no alternate use. वो रेलवे के अंदर जो फिट करने वाली कुर्सी वो रेलवे में ही होगी, वो साइकिल या बाइक पे आप लगा नहीं सकते, right. So that is homogeneous for a particular purpose. Knowledge entry exit, यहाँ इस प्रकार से कि दूसरे बायर की एंट्री क्लोज है। इंडियन रेलवे तो रेलवे दूसरा कोई पटरी लगा नहीं सकता, मतलब बना नहीं सकता अपनी रेलवे, तो ऑब्वियसली आप कुछ भी रेलवे रिलेटेड production करोगे आपने रेलवे को ही बेचना पड़ेगा। सेम वे अगर भारत सरकार ये बोल दे कि भारत में से डिफेंस रिलेटेड कोई भी आइटम एक्सपोर्ट नहीं हो सकती, और फिर आप अगर मशीन गन, पिस्तौल, कारतूस कुछ भी बना रहे हैं, then you are left with only one buyer, that is government of India. और उसी के चलते यहाँ पर there is lack of mobility among the labourers and entrepreneurs. आप समझ सकते हैं अगर उसमें बुद्धि होती तो वो बिजनेसमैन रेलवे नहीं, वो साथ साथ कुछ और भी बना लेता, बाइक की लिए सीट बनाऊंगा, साइकिल की सीट बनाऊंगा, right. But in that case will not say कि Monospony है। यहाँ पर प्राइस कौन डिक्टेट करता है? खरीदार, बायर, ग्राहक will be the price maker, he will not be the price taker. तो market में हमने market की व्याख्या समझ ली, स्ट्रक्चर में perfect competition, monopoly, monopolistic, oligopoly, monopoly, ये सब देख लिया। इसमें से UPSC ने 2014 में प्रश्न बनाया, ऐसा market जहां पर there are large number of sellers but each selling somewhat differentiated but close product, it is called perfect competition, monopoly, oligopoly, monopolistic competition. जवाब क्या होगा? D, monopolistic competition. तो ये अपना market टाइप्स का प्रकरण खत्म हुआ। अभी production cost, economies of scale, इसकी बात करते हैं। सबसे पहला इकोनॉमिक कॉस्ट क्या होता है? तो मान लो मुझे ये रिमोट बनाना है, तो एक्सप्लिसिट कॉस्ट जो मैं लोगों को नौकरी पे रखूं, जो रॉ मटेरियल खरीदने के लिए पैसा डालूं, सो हायर परचेज का खर्चा, money cost, accounting cost, they are all part of explicit cost. Second is implicit cost, मैं अपने ही घर में इसकी फैक्ट्री लगा दूं, या फिर कि अपना ही जो पहले से बचत थी वो पैसे के कैपिटल का रूप में यूज़ करके ये पूरी स्थापना करूं, those are implicit cost. और एक्सप्लिसिट प्लस इम्प्लिसिट उसका समेशन, उसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अब समझिए मैंने अगर आपको नौकरी पे रखा तो मैं आपसे रिमोट भी बना सकता था या कोई और मोटरसाइकिल भी बनवा सकता था, राइट। सेम वे अगर प्लास्टिक मैंने खरीदा है रॉ मटेरियल, तो उससे रिमोट भी बन सकता है, कोई टीवी का कंपोनेंट भी बना सकते हैं। सो वहाँ पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, एक चीज़ किया तो मतलब दूसरी चीज़ नहीं कर सकते। सेम वे इम्प्लिसिट कॉस्ट में भी अगर मैं अपना ये घर है उसमें फैक्ट्री लगा दूँ या फिर कि उसके अलावा कोचिंग क्लास भी खोल सकता था। So like that there is opportunity cost. And own capital, मैं अपनी बचत के पैसे से चाहूँ तो इस प्रकार से धंधा करूँ, या फिर वो सारा पैसा फिक्स डिपॉजिट शेयर बाजार में लगा दिया हो तो वहाँ से आराम से मुझे रिटर्न मिल जाता। So that is also opportunity cost. एक काम मैं करने जा रहा हूँ तो मुझे दूसरा कोई काम नहीं हो सकता और उसमें जो भी माल मिलने वाला था वो माल मिलने से रहा। Now this explicit plus implicit plus normal profit, ये तीनों का समेशन मतलब होगा वो इकोनॉमिक कॉस्ट। normal profit अपने को देखने को मिलता है Perfect competition, Monopolistic competition में, और सुपर नॉर्मल या एबनॉर्मल प्रॉफिट तो वो Monopoly, Monospony और Oligopoly में होगा। ये अलग अलग मार्केट स्ट्रक्चर क्या है इससे पहले वाले वीडियो में आप देख लीजिएगा। रियल कॉस्ट क्या होता है, ये सब तो मतलब कि चलो स्थापना कर दी उद्योग की, बट फिर असल में जो effort, sacrifice, physical, mental pain हमने इंड्योर किया उत्पादन के वक्त, that is called real cost. Social cost क्या होता है? देखिए, सबसे पहले हमने ये इकोनॉमिक कॉस्ट या प्राइवेट कॉस्ट तो समझ लिया कि explicit, implicit and normal profit. उसके अंदर आप एक्सटर्नल कॉस्ट को शामिल करो, then you will get the social cost. For example, मैं ये थर्मल पावर प्लांट लगा रहा हूँ तो मेरे को तो ये सब कुछ हो गया, बट एक्सटर्नल कॉस्ट के रूप में एयर पॉल्यूशन होगा, लोगों को रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर और उस प्रकार से उनके खुद के खर्चे समाज के मतलब हेल्थ केयर वगैरह में बढ़ जाएंगे। या फिर कि मैं टेक्सटाइल मिल लगा रहा हूँ तो सामने गंदा पानी आ रहा है तो म्यूनिसिपैलिटी ने क्लीन वाटर के लिए कुछ ट्रीटमेंट सुवेज प्लांट लगाने पड़ेंगे, right. So those are the external cost. और economic cost plus external cost आप करोगे then you will get social cost. Total cost curve, हम कुछ उत्पादन कर रहे हैं तो उसमें एक कंपोनेंट होगा फिक्स कॉस्ट। जैसे कि अगेन हम ये रिमोट का एग्जांपल लेते हैं। इस केस में मैं इस ज़मीन के ऊपर ये पूरा काम कर रहा हूँ तो उसका प्रॉपर्टी टैक्स, रेंट, वो तो मतलब मैं एक रिमोट बनाऊँ या 10 रिमोट बनाऊँ उतना ही लगेगा। सेम वे परमानेंट एम्प्लॉय को रखा हो तो इरिस्पेक्टिव ऑफ उत्पादन I have to pay them. अगर मैंने ये उद्योग शुरू करने के लिए कहीं से लोन लिया है तो उनको भी ब्याज नियमित देना पड़ेगा, इरिस्पेक्टिव कि मैं प्रॉफिट कर रहा हूँ, लॉस कर रहा हूँ या उत्पादन नहीं कर, कुछ भी, उनको तो इंटरेस्ट देना ही है। Same goes for licence fee. मान लो मैंने Microsoft Office as a product खरीदा है तो उसके लिए मैंने जो भी लाइसेंस रॉयल्टी बिल गेट्स को पे कर दिया, अभी वो उस सॉफ्टवेयर का मैं थोड़ा यूज़ करूँ, ज़्यादा यूज़, XYZ, licence फी तो मेरे को जितनी हुई उतनी ही रहेगी। And same goes for depreciation. जो आपने कोई माल सा मशीनरी खरीदा है तो wear and tear it will go through. तो ये सारे होते हैं फिक्स कॉस्ट, जो कि अपनी चीज़ वस्तु ज़्यादा बनाई कम बनाई उसके साथ they do not vary. यहाँ पर भी लोग फिर कुछ जुड़ जाते हैं कि भाई ये डेप्रीशिएशन तो मशीन ज़्यादा यूज़ किया होगा तो जल्दी डेप्रीशिएट हो जाएगा ना XYZ, but किताबों में जो दिया है उतना हमको रटना है, ज़्यादा यहाँ पर बाल की खाल नहीं खींचना है। Fix cost is over. Variable cost मतलब आप जितना ज़्यादा उत्पादन करोगे उतना ज़्यादा आपका ये वाला कॉस्ट बढ़ता जाएगा। फॉर एग्जाम्पल रॉ मटेरियल, मैं एक रिमोट बनाऊँ उसके सामने 10, 50, 100 रिमोट बनाऊँ तो मुझे ज़्यादा प्लास्टिक, ज़्यादा सर्किट, रॉ मटेरियल चाहिए। उसी प्रकार उत्पादन के ऊपर लगता है एक्साइज ड्यूटी, उत्पाद शुल्क। तो मैं एक रिमोट की जगह 10, 50, 100 बना रहा हूँ तो obviously excise duty will increase, तो उस हिसाब से वो हो गया मेरे प्रोडक्ट का variable cost. Same goes for casual workers, electricity, ज़्यादा घंटे तक काम किया तो ज़्यादा electricity and so on.
और उस हिसाब से अपने को मिलता है Total cost. अब ये फिक्स्ड और वेरिएबल कॉस्ट के दूसरे भी सिनोनिम्स हैं कि स्टाफ सिलेक्शन वगैरह में पूछते हैं, अपने को UPSC में इतना माथापच्ची करने की ज़रूरत नहीं है, बट ग्राफ अपने को याद रखना है। मान लो ये अमूल कंपनी एक आइसक्रीम बना रही है, दो आइसक्रीम, चार आइसक्रीम, तो फिक्स कॉस्ट जो रहेंगे वो तो हमेशा उतने ही रखेंगे इरिस्पेक्टिव ऑफ production. तो फिक्स कॉस्ट की ये होगी स्ट्रेट लाइन, ठीक है। उसके ऊपर वेरिएबल कॉस्ट, उसकी इस प्रकार की वेव लाइन जाएगी। एंड Total cost मतलब variable cost plus fix cost, मतलब वो अपना वेरिएबल कॉस्ट की जो आप देखिए ब्लैक कलर की लाइन, उसके ऊपर होगी Total cost वाली लाइन, क्योंकि हम लोग फिक्स कॉस्ट के आंकड़े भी जोड़ने पड़ेंगे। बट रिमेंबर कि वो भी पैरेलल ही चलेगी वेरिएबल के साथ। अभी average fixed cost कितना, मेरी एक गुटखा की कंपनी चल रही है तो टोटल मैंने कितने गुटखा के पाउच बनाए और उसके सामने मेरा टोटल फिक्स कॉस्ट कितना था, वो उन दोनों का डिवाइड करूंगा तो मेरे को मिलेगा average fixed cost. और उसे ग्राफ पे प्लॉट किया तो it will become like a rectangular hyperbola और लाइक this केला लाइक शेप वो बनेगा। याद इसलिए रखना है, UPSC वालों ने पूछा था average fixed cost का कर्व कैसा होता है, rectangular hyperbola this this this, तो जवाब होगा हाइपरबोला वाला। Average cost curve, मान लो मैं अपनी कंपनी में 1 लाख गुटखा के पाउच बना रहा हूँ, तो मुझे एक पाउच कितने में पड़ रहा है, Avg Cost क्या है production का। So total cost divided by total unit, एक आपको आंकड़ा मिला। Then total variable cost divided by total unit, तो मतलब फिक्स्ड वेरिएबल और divide them individually by the total of units, और फिर आपको जो जवाब मिले हम उसको बोलते हैं Avg Cost of production. और लॉन्ग रन Avg Cost को इस प्रकार से आप प्लॉट करना शुरू करें तो पता चलेगा कि पहले जब मैं 5000 गुटखा पाउच प्रोड्यूस कर रहा था तो मेरे को एवरेज एक पाउच 5 रुपये में पड़ा था। फिर मैंने उससे 10,000 10 लाख जितना उत्पादन शुरू किया, धीरे धीरे मेरा Avg Cost आप देखिए नीचे जा रहा है, यू शेप बन रहा है। तो ये जो Avg Cost नीचे जाने लगे, डाउन होने लगे, that is called economies of scale. इसके दो कारण होते, internal economies of scale. For example मैं शुरू में छोटा प्लेयर था, फिर मैं और आगे बढ़ूँ तो IIT IIM वालों को नौकरी पे रख सकता हूँ और वो अपना फिर डिवीजन ऑफ वर्क करे, वो प्रोसेस ऑप्टिमाइजेशन करे, ताकि थोड़े ही एफर्ट में ज़्यादा हम उत्पादन कर सके, Avg Cost कम होने लगे। सेम वे बाय प्रोडक्ट्स का भी फिर हम इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल शुगर मिल के अंदर जो बगासी रॉ मटेरियल वेस्ट जनरेट होता है उसको हम इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए वापस यूज़ कर सकते हैं, लाइक that. तो ऐसा सब कुछ करके हम अपना उत्पाद खर्च कम कर लेते हैं। And second will be external economies of scale, मतलब कि मैं अगर यहाँ गुटखा कंपनी लगाऊं तो हो सकता है आजू बाजू के खेतों में जो लोग गेहूँ उगा रहे थे they may start cultivating tobacco, ठीक। अगर कोई ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री लगेगी तो आजू बाजू ग्लास टायर फैक्ट्री वाले लग जाएंगे। सो एंसिलियरी इंडस्ट्री का और बढ़ावा शुरू हो जाएगा, जिसके चलते मुझे नज़दीक में चीपर इनपुट्स मिलना शुरू हो जाएगा, राइट। उसी प्रकार धीरे धीरे वहाँ पर एक टाउनशिप जैसा डेवलप होगा, स्किल लेबर लोग आना शुरू हो जाएंगे, एग्लोमरेशन बेनिफिट्स और वो सारे एक्सटर्नल Economies of Scale. तो ऐसा करते करते अब देखिए कि मेरा एवरेज production cost नीचे आ रहा है कि मुझे पहले जो एक गुटखा का पाउच 5 रुपये में पड़ रहा था, वो हो सकता है कि अभी 1 रुपये में पड़ रहा है, and like that it will continue. But फिर ऐसा भी नहीं कि मैं 10 लाख के 10 करोड़ गुटखा पाउच बनाऊँ तो इससे नीचे जाएगा, नहीं, there will be a phase जिसके बाद धीरे धीरे ये ग्राफ ऊपर चढ़ना शुरू हो जाएगा। मतलब कि diseconomies of scale, in other words एक हद से ज़्यादा उत्पादन कर दो तो फिर आपका एवरेज कॉस्ट कम नहीं होगा, बढ़ना शुरू हो जाएगा। वाई? फर्स्ट रीजन, मान लो मैं अहमदाबाद के अंदर गुटखा का बड़ा प्लांट लगा दूं, 10 करोड़ 10 अरब रोज पाउच बना रहा हूँ, और नवरंगपुरा से लेकर नरोड़ा पाटिया तक बच्चे बूढ़े जवान सभी लोगों को गुटखा का चस्का लगा दिया है, राइट। तो जितना उत्पादन हुआ वो लोग गुटखा खा जाएंगे, थूक जाएंगे। उसके बाद भी मैं अगर उत्पादन कर रहा हूँ तो वहाँ तो सैचुरेशन कोई खरीदेगा नहीं, then I will have to send the product to Baroda, Rajkot, Surat, ठीक। तो फिर वहाँ production कॉस्ट जुड़ना शुरू हो जाएगा। तो मेरे को जो एक गुटखा पाउच 1 रुपये में पड़ रहा था, now it will start like 1.5 रुपया, 2 रुपया, वहाँ दूसरे मार्केट में मैं दूर बेचना शुरू करूँ। तो because of this costly transport लगेगा कि ये तो अब अपना एवरेज कॉस्ट बढ़ रहा है। तब मुझे ये भी लगेगा कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी अब तो हावी हो रहा है, रादर देन कि इतनी मजदूरी करके मैं बनाता गुटखा, उसकी वजह वो सारी ज़मीन पे मैं कोई सेल्फ फाइनेंस कॉलेज शुरू कर देता, maybe I would get high returns, right. जैसे जैसे फैक्ट्री बड़ी होती जाती है तो मालिक का फिर अपने मजदूरों के साथ डायरेक्ट संपर्क कम हो जाता है, जिसके चलते लेबर का फिर मोरल मोटिवेशन कम होने लगता है, कोऑर्डिनेशन बिकम डिफिकल्ट, और फिर ये झोला छाप एनजीओ टाइप के लोग, लेबर यूनियन वाले, वो उनको चढ़ाते हैं, डिसरप्शन करते हैं। So they will also lead to diseconomies of scale. उसी के अनुसंधान में law of variable proportion, graph का इंटरप्रिटेशन याद नहीं रखना है, बस रट्टा मार लो। स्टेज 1 मतलब इंक्रीजिंग रिटर्न, क्योंकि मेरे धीरे धीरे कॉस्ट कम हो रहा है। स्टेज 2 मतलब धीरे धीरे डिमिनिशिंग रिटर्न है। स्टेज 3 मतलब नेगेटिव रिटर्न, एक हद के बाद फिर और उत्पादन किया तो मुझे नुकसान होना शुरू हो जाएगा। उसी के अनुसंधान में इकोनॉमिक साइकिल, आपको पता ही होगा कि बिजनेस एंड इकोनॉमिक साइकिल में पीक होती है, फिर Recession, फिर वापस recovery, peak and like that it goes on. Recession किसे बोलते हैं? रियल मतलब कि इन्फ्लेशन एडजस्टेड जीडीपी वो कंटिन्यूअसली 2 क्वार्टर के अंदर डाउन हो रहा हो। एक साल के अंदर होते हैं 12 महीने और उसका क्वार्टर मतलब 4 टुकड़े करो तो हर एक में आएंगे 3 महीने प्लस 3 महीने, 6 महीने कंटिन्यूअसली आपके देश का जीडीपी नेगेटिव मतलब कि कम हो रहा है, then you will say कि Recession का माहौल है। So that will be recession. Recession के बाद धीरे धीरे वापस रिकवरी आती है। बट जैसे कि आप मैकडोनाल्ड के अंदर जाएं, फ्रेंच फ्राई खरीदा और साथ में आपको सॉस या चटनी मिलेगी, तो एक डिप मारा, फिर तुरंत दूसरी बाजू में डिप मार लो, तो क्या हो गया, 2 डिप बन गया। In other words एक तो आपका Recession आया और वो खत्म भी हो गया और वापस धीरे धीरे आप रिकवरी में चल रहे थे एक क्वार्टर दो क्वार्टर तक, और फिर अचानक वापस दूसरा Recession आ जाए, मतलब कि एक डिप थी और ये अब दूसरी डिप भी वहां पर हो गई, that is called double dip recession. तो मतलब कि अपना ये Microeconomics के अंदर production cost, economies of scale, वो प्रकरण खत्म। अभी लास्ट वाले पे आते हैं, consumption एंड utility. पहले Microeconomics की यहाँ चार बेसिक टर्म्स समझनी पड़ेगी। फर्स्ट is called want या desire. मुझे भूख लगी है, that is my want या desire. तो food, shelter, clothing, they are called primary या basic wants. Comfort, luxury, jeans, T shirt चाहिए, those are called secondary wants. अब मुझे ये कोई चीज़ की ज़रूरत है तो उसके लिए I will go and consume something. भूख लगी है, that is my primary want, उसके सामने मैं जाके बिस्किट खरीदता हूँ, खाता हूँ, that is consumption. So we are using the goods and services to satisfy our wants. उसके अनुसंधान में फिर एग्रीगेट डिमांड कितनी है, ये लग्जरी कंफर्ट आइटम्स तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कितना है, वो सारे टर्म्स बैक एंड में निकलेंगे। आगे मेरी वांट थी कि मुझे भूख लगी है, अब मैं उसके लिए बिस्किट खाऊं, रोटी खाऊं, तो वो चीज़ खाने से मुझे कितना आनंद या संतुष्टि मिलती है, that is want satisfying power of a good और सर्विस, उसको बोलते हैं उस चीज़ की utility. उस अनुसंधान में फिर Marginal Utility आएगा, price equilibrium and so on, आगे अभी स्लाइड्स में आ रहा है। एंड लास्टली production, कि आपको भूख लगी है तो उसे सेटिस्फाई करने के लिए रोटी बनाने वाले, ब्रेड बनाने वाले, बिस्किट बनाने वाले, अलग अलग गुड्स एंड सर्विसेज का जो उत्पादन होगा जिनकी कोई utility होती है, और ये production करना है तो फिर वहां पर आगे बात चलेगी four factors of production, land, labour, capital, entrepreneurship. और डिमांड किसको बोलते हैं? डिमांड मतलब willingness to buy certain thing at a certain price and certain time. इसी पर से UPSC ने प्रश्न निकाला, demand of a particular commodity refers to desire, need, quantity demanded या quantity demanded at a certain price for a particular time. तो जवाब होगा डी। ठीक, अभी Marginal Utility और उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं। Utility मतलब मुझे भूख लगी, that was my want, उसके लिए मैं अगर बिस्किट खाता हूँ तो उससे मुझे एक बिस्किट खाने से कितना आनंद या संतुष्टि मिलती है, that is the satisfaction. वो उसकी utility है कि satisfaction derived from consuming one unit. अब आप ये समझिए कि it is relative in nature. एकदम भूखा आदमी हो उसे रोटी खाने से जितना आनंद मिलेगा और जिसका आधा पेट भर गया उसे तो अलग अलग होगी। So utility is relative in nature. Then it is subjective in nature, abstract, we can not see और टच it. इसकी मॉरलिटी के साथ कोई संलग्नता नहीं है। जिसको दारू की लत है वो एक बोतल दारू पिए, दो बोतल दारू पिए, उस हिसाब से उसकी utility वो गिन सकता है। यहाँ पर कि ये तो खराब है, and utility is detach from such things, वहाँ पर मॉरलिटी की बात नहीं आती है। Marginal Utility मतलब मैंने पहला बिस्किट खाया, मेरी भूख थोड़ी संतुष्ट हुई, फिर मैं दूसरा बिस्किट, तीसरा बिस्किट, आपको पता होगा जैसे जैसे मैं एडिशनल बिस्किट खाता जाऊंगा उससे जो मुझे सेटिस्फेक्शन मिल रहा है वो धीरे धीरे कम होना शुरू होगा, that is called marginal utility. So utility, marginal utility, that is the additional satisfaction from consuming one more unit, और वो धीरे धीरे कम होता है। उसका भी ग्राफ हमने याद रख लेना है। ऊपर जा रहा है utility और इस तरफ कितने यूनिट्स कितने बिस्किट मैं खा रहा हूँ एक्स एक्सिस पे। पहला यूनिट में पहला बिस्किट खाऊंगा मुझे सबसे ज़्यादा आनंद मिलेगा, आप ब्लू लाइन को फॉलो करें। फिर दूसरा बिस्किट खाऊंगा तो थोड़ा कम आनंद, फिर तीसरा तो थोड़ा कम, मतलब कि ब्लू लाइन हमेशा क्या होगा, नीचे जाएगी, नेगेटिव स्लोप उसका होगा, that is marginal utility. और एक हद ऐसी आएगी कि बस अब मेरा पेट फुल हो गया, that is zero, वहां पर एक्स एक्सिस के साथ वो लाइन क्रॉस कर जाएगी। उससे आगे भी मैंने अगर खाना शुरू किया, I continue, तो पेट दुखना शुरू हो जाएगा, that is dissatisfaction, जो एक्स एक्सिस के नीचे आप देख सकते हैं। आगे बात, ये तो Marginal Utility नीचे जा रही है। टोटल utility मतलब sum of the marginal utilities. मान लो पहला बिस्किट खाने पर मुझे 15 पॉइंट्स आनंद मिला, दूसरा बिस्किट खाने पर 10 पॉइंट्स, तीसरा बिस्किट पे खाने पे 2 पॉइंट, तो ये तो मार्जिनल तो कम होगा बट टोटल utility बढ़ता जाएगा कि पहला यूनिट तो 15, ठीक, फिर दूसरा खाने पर मुझे टोटल आनंद कितना मिला, 15 प्लस 10 25, फिर आगे आगे, मतलब इस प्रकार से ये प्रोग्रेशन में ऊपर चढ़ता जाएगा। बट एक पॉइंट तो यहाँ पर भी आएगा, जब आपकी Marginal Utility जीरो हो गई तो इधर हम लोग मैक्सिमम पीक पे आ गए, that is called satiation point, जहाँ पर टोटल utility is maximum और Marginal Utility वो जीरो होती है। इससे भी आगे आप खाना शुरू करेंगे तो पेट दुखना शुरू हो जाएगा, मतलब बियॉन्ड this point आप देखिए ये जो ग्राफ है वो अब नीचे आ रहा है टोटल utility का, मतलब कि टोटल utility will decline और उसी अनुसंधान में Marginal Utility वो नेगेटिव या डिससेटिस्फैक्शन में जाएगी। तो Marginal Utility का ग्राफ आपको पूछे तो बोलना है कि नेगेटिव स्लोप, टोटल utility का ग्राफ आपको पूछे तो बोलना है कि it is concave from above, ये जो इस प्रकार का शेप बन रहा है। ये कोई जर्मन इकोनॉमिस्ट था, उसने सबसे पहले उसको फॉर्मुलेट किया, फिर आल्फ्रेड मार्शल उसने उसे और रिफाइन करके उसका एक लॉ बना के दिया। अगेन एसएससी में पूछते हैं किसने क्या इकोनॉमिस्ट ने कंसेप्ट दिया था, अपने लिए इतना याद रखना काम का नहीं है। आगे तो इस प्रकार से Marginal Utility से क्लाइंट कस्टमर तय करेगा कि it is the maximum price I am willing to pay for a particular product, इससे ज़्यादा मैं नहीं दे सकता आपको। और सामने व्यापारी वो बोलेगा कि मेरा मार्जिनल कॉस्ट ऑफ production उस हिसाब से this is the minimum price I expect, और वो दोनों जहां पर टकरा जाएंगे that will be called price equilibrium, right. उसके ऊपर तो एक्सेस सप्लाई और नीचे तो एक्सेस डिमांड। इंडिफरेंस, मान लो मैं 4 रोटी खा के 4 जीन्स पैंट खरीद लूँ तो मुझे जितना आनंद मिल रहा है, और उसके सामने मैं 2 रोटी खा के 6 जीन्स पैंट खरीद लूँ तो मुझे जितना आनंद मिल रहा है, अगर वो दोनों ही आनंद सेम हो then I will say कि इन कॉम्बिनेशन के लिए I am indifferent. और आप देखिए यहाँ मार्जिनल rate of substitution क्या होगा जीन्स का, 1:1 then 1:3, इस प्रकार से। मतलब कि ऐसा कोई भी कॉम्बिनेशन आप बनाएंगे तो टोटल सेटिस्फेक्शन मेरे लिए एक समान ही रहेगा।
अगर ये टेबल के रूप में प्रस्तुत किया जाए तो हम बोलते हैं कि इंडिफरेंस शेड्यूल, और ग्राफ के रूप में प्रस्तुत किया जाए तो हम बोलते हैं इंडिफरेंस कर्व, जो कि इसको बोलते हैं आइसो utility कर्व भी होता है। इस प्रकार का शेप बनेगा। मतलब आप देखो टोटल utility वाला कैसा था, कॉन्केव फ्रॉम अबव, तो ये इंडिफरेंस वाला उसका मिरर टाइप उल्टा हो जाता है। बजट लाइन ये क्या, हमने देखा कि ये जो कॉम्बिनेशन है 4 रोटी और 4 जीन्स एक कॉम्बिनेशन, या 2 रोटी और 6 जीन्स दूसरा कॉम्बिनेशन, इन दोनों में मुझे आनंद तो एक समान ही मिल रहा है, बट क्या मैं हर एक कॉम्बिनेशन अफोर्ड कर सकता हूँ? नहीं। अब समझिए 2 रोटी खा के 6 जीन्स के कपड़े, वो तो महंगा पड़ जाएगा, right. So as such a customer can get same amount of total satisfaction from all this combination, but उसकी बजट लाइन सभी कॉम्बिनेशन परमिट नहीं करेगी। तो ये हो गया अपना बजट लाइन इस प्रकार से बनाते हैं, उसके ऊपर जो कॉम्बिनेशन आएंगे वो हम अफोर्ड नहीं कर सकते, उसके नीचे जो कॉम्बिनेशन आएंगे we can afford them. Value, कोई चीज़ उसकी क्या वैल्यू है वो हाउस होल्ड तय करता है। फॉर एग्जाम्पल ये पानी के बोतल्स, तो they have high value in use. पानी के अलग अलग यूज़ हैं, राइट, कि पीने के लिए, खाना बनाने के लिए, साफ सफाई के लिए, but they have low value in exchange. मैं आपको बोलूँ कि ये पानी का एक बोतल मैं आपको दे रहा हूँ, उसके सामने आप मुझे कितना अनाज दोगे या कितनी गाड़ियाँ दोगे, बार्टर करना है तो कुछ हाथ में नहीं आएगा। So low value in exchange. उसके सामने डायमंड की आप बात करिए तो लेस वैल्यू इन यूज़, रोज़ रोज़ हम पहन के घूम नहीं सकते, राइट, बट एक्सचेंज में उसका हाई वैल्यू आएगा। मैं आपको एक डायमंड का ये इतने कैरेट का दे रहा हूँ तो आप सामने मुझे कितने गाड़ी घोड़े देंगे, it will be a large amount. तो बार्टर सिस्टम में they will have high value in exchange. तो ऐसा क्यों हो रहा है? इसका जवाब होता है why this value paradox. उसका जवाब है स्कारसिटी। पानी विपुल मात्रा में इसलिए उसका एक्सचेंज में वैल्यू कम है, जबकि डायमंड वो कम मात्रा में है, therefore it has high value in exchange. ये तो हुआ वैल्यू पैराडॉक्स, और उसका जवाब होता है स्कारसिटी। उसी प्रकार पैराडॉक्स ऑफ प्लेंटी क्या है? कई बार उत्पादन इतना ज़्यादा हो जाता है कि उसका दाम खराब हो जाता है। आपने देखा होगा कि कई बार किसान अपने गाजर, दूध ऐसा सड़कों पे फेंक देते हैं कि हमें इसका 2 रुपये 3 रुपये मिल रहे हैं, इतने में तो उसको ट्रांसपोर्ट करके लाने का अपना खर्चा नहीं निकल रहा है। So that is called paradox of plenty. जबकि ज़्यादा उत्पादन हो तो असल में किसान को नुकसान हो जाता है, और उसी के चलते फिर government minimum support price declare करती है ताकि किसान के साथ नाइंसाफ़ी ना हो। तो ये हुआ पैराडॉक्स ऑफ प्लेंटी। फिर पैराडॉक्स ऑफ थ्रिफ्ट क्या है? जब लोग ज़्यादा बचत करने की, कंजूसी करने की कोशिश करते हैं, then eventually they will save less या फिर सेम अमाउंट। ये डेविड रिकार्डो ने दिया था। ये सब क्यों प्लेंटी ये वाला करना है, NCERT glossary में दिया है, इसलिए इतने पैराडॉक्स तो याद करके चलेंगे आगे। As such value household will assign, right, but ये वैल्यू मेजर कैसे करोगे? पानी तो हम क्वांटिटी में मेजर कर सकते हैं इतने लीटर, डायमंड भी क्वांटिटी में कि इतने कैरेट का ये डायमंड है, बट उसकी वैल्यू आप कैसे मेजर करोगे? तो यूजिंग मनी कि इतने रुपए में है, इतने रुपए में है। So money will become the measurement for value. और फिर मनी का इवेल्युएशन पहले कॉमोडिटी मनी था, फिर metallic money, paper money, bank, crypto currency and so on. तो आप L3 P7 में जाइए तो मनी के इवोल्यूशन आपको मिल जाएगा, प्राइमरी एंड डेरिवेटिव फंक्शन कौन कौन से है वो सब माल मिल जाएगा, प्रीलिम के लिए करना पड़ेगा। और उसी के होमवर्क में क्लास 12 उसकी Microeconomics और मैक्रो इकोनॉमिक्स की जो टेक्स्ट बुक है उसके अंत में ग्लोसरी टर्म्स दिया है अलग अलग, ये paradox of thrift and plenty and so on, वो सब आप आराम से एक बार देख लेना। ठीक, तो हम utility और उसके रिलेटेड कुछ बात कर रहे थे, चार और कंसेप्ट देख लेते हैं, consumption, saving, investment and wealth. आपको वो circular income of money, circular flow of money पता होगा। आलोकनाथ के पास जमीन है तो उससे उसको रेंट मिल सकता है, आलोकनाथ नौकरी कर रहा है, लेबर सप्लाई कर रहा है तो उसको वेज मिलेगा, उसने अपने पैसों का निवेश किया है तो उसको इंटरेस्ट डिविडेंड मिलेगा, एंड आलोकनाथ खुद से ही कोई धंधा एंटरप्रेन्योरशिप कर रहा है then he will get profit. तो ये सब हुई उसकी फैक्टर इनकम। उन सभी इनकम का आप टोटल समेशन करो, you will get total income. तो टोटल इनकम और उसके सामने आलोकनाथ कितना consumption कर रहा है, लड्डू कितने खाता है, कोका कोला कितना पीता है, that is total. इन दोनों को डिवीजन किया then we will get average propensity to consume. एक बात, अब आलोकनाथ की इनकम में कितना बदलाव हुआ और उसके सामने उसके consumption में कितना बदलाव हुआ, इन दोनों का आप डिवीजन करो then you will say marginal propensity to consume. इस हिसाब से ये प्राइवेट consumption के कुछ सर्वे में आंकड़े दिए हैं। सबसे ज़्यादा हम लोग पैसा खर्च कर रहे हैं फूड बेवरेजेस में, then transport, housing, आप आराम से घर पे देख लेना। अभी consumption देख लिया, अभी सेविंग की बात करते हैं। आपकी टोटल इनकम कितनी है और उसमें से आप कितना पैसा सेव कर रहे हो, टोटल सेविंग, इन दोनों को डिवाइड किया then you will say average propensity to save. और यहाँ पर भी आपकी इनकम में कितना बदलाव हुआ और उसके सामने आपने सेविंग कितना बढ़ा या कम हुआ, इन दोनों का डिवीजन किया then you will get marginal propensity to save. और पूरी इकोनॉमी की एग्रीगेट सेविंग क्या होती है, तो private saving plus government saving. अब for a given income level saving consumption के ग्राफ जरा याद रखने हैं। सबसे पहले ऊपर वाला ग्राफ फॉलो करिए। एक्स एक्सिस पे मैंने दिखाया 15,000 17,000, ये पगार दिखा रहा है और उसके सामने वो कितना खर्च कर रहा है वो वाई एक्सिस पे जा रहा है। एज सच आप देखिए वो धीरे धीरे बढ़ेगा ही, जितना आपका पगार बढ़ेगा तो आपका consumption भी बढ़ेगा। दूसरी भी याद रखना है कि ये एज सच ये लाइन कभी जीरो नहीं होती है consumption वाली, क्योंकि आपका 100 रुपये भी पगार है तो उसमें से आप कुछ 1-2 रुपये का तो चीज़ खरीदोगे, right. So consumption is never zero और नेगेटिव। उसके सामने सेविंग्स, तो सेविंग में आप देखिए वही लाइन 10,000 15,000, जैसे जैसे आपका पगार बढ़ेगा तो सेविंग बढ़ती जाएगी, लेकिन एक ऐसा हद भी होगा जहां पर वो ब्रेक इवन जीरो होगी कि आपका जितना पगार है उसका सारा वो लाइट बिल, फोन बिल सब में खर्चा हो जाता है। सो सेविंग की line it can be zero also. और ये भी हो सकता है कि वो जीरो से कम हो जाए, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया। गरीब आदमी है, अचानक बच्चे बीमार पड़ गए तो पुरानी भी जो सेविंग थी वो भी तोड़ के उसने दवा दारू कराना पड़ेगा। So for low income group ये सेविंग वाली लाइन वो जीरो के नीचे नेगेटिव रीजन में भी जा सकती है। ये इकोनॉमिक सर्वे के अंदर उन्होंने टेबल दिया है और as such savings have declined या स्टैग्नेटेड। इसके क्या कारण, महंगाई और दूसरी बात है, आप ये बजट इकोनॉमिक सर्वे 161 पार्ट 7 वाली वीडियो देख लेना, वहां पर आपको पता चल जाएगा। सो consumption सेविंग ये बात क्लियर है। अभी आगे बढ़ते हैं इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट या capital formation मतलब it is the act of adding more capital goods. आपने मशीन खरीद लिया, टूल्स, लैंड, बिल्डिंग ऐसा कुछ खरीद लिया, या फिर कि जो पैसा आप खर्च कर रहे हैं plant, factory, machine, even stock purchase करने के लिए, everything of that is called investment या capital formation. ऐसा कुछ किताबों में दिया गया है। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आपको पता है प्रॉफिट मोटिव से होता है, पब्लिक इन्वेस्टमेंट तो वेलफेयर मोटिव से किया जाता है, ये मतलब कि अपना रेलवे बिछाना है, रोड, हाईवे, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह। अगर आप रेलवे के अंदर सरकार 100 रुपये निवेश करती है तो उस हिसाब से स्टील, सीमेंट इंडस्ट्री उनका सबका consumption बढ़ेगा और उन क्षेत्रों के साथ जो लोग जुड़े हैं उनकी इनकम बढ़ेगी। तो रेलवे के अंदर 100 रुपये निवेश होगा तो जो नेशनल इनकम है वहाँ आउटपुट में आपको 330 रुपये दिखेगा। मतलब investment multiplier कितना हुआ फॉर रेलवे it is 3.3, ऐसा पिछले साल का सर्वे में बोला था। उसी प्रकार इंफ्रास्ट्रक्चर में 100 रुपये लगाए तो 240 हो जाएगा। So for infra it is 2.4, ऐसा आरबीआई बोल के गई। So this is called investment multiplier. Infrastructure type की चीज़ों में अगर निवेश किया गया तो वो और आपको मल्टीप्लाई करके इम्पैक्ट दिखाएगा। और ऐसी ये पूरी संकल्पना रिचार्ड कान नाम के इकोनॉमिस्ट ने दी थी। अगेन एसएससी में पूछते हैं, अपने लिए काम का नहीं है। ये capital formation भी धीरे धीरे अब कम होने लगा है। इसके क्या कारण वो आप याद करो, ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम है ना, फिर ये सरकारी बैंकों का एनपीए की समस्या, बासेल नॉर्म के साथ कंप्लाई करना है, तो वो लोग लोन में पैसा उद्योगपति को दे नहीं रहे, उद्योगपति को जब पैसा मिलेगा नहीं तो वो कैसे जाके कोई चीज़ खरीदेगा या एक्सपांड करेगा। So because of those reason capital formation भी धीरे धीरे कम हो रहा है। फिर कुछ व्याख्याएं याद करनी है। फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट या फिक्स्ड capital formation, इसका मतलब इसका आंसर होता है value of new machine, equipment and construction. ऐसा क्यों? क्योंकि ये सर्वे के अंदर इस प्रकार से व्याख्या दी है, तो रट्टा मारो जिंदाबाद। ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, उसमें से आप डेप्रिसिएशन माइनस करोगे then you will get net investment. मैं इसे इस प्रकार से विजुलाइज करता हूँ। मेरी अगर एक कंप्यूटर लैब है जिसमें मैंने 10 कंप्यूटर लगाए थे, so initially that was my investment. फिर दूसरे साल मैं 5 नए कंप्यूटर लगाता हूँ और पुराने जो कंप्यूटर उसमें एक दो में मॉनिटर माउस चेंज कर दिया, तो वो जो डेप्रिसिएशन था उसको मैं माइनस करूँ, then I will get कि मेरा नया नेट इन्वेस्टमेंट कितना हुआ। ये भी धीरे धीरे मतलब कि अभी कमी देखने को मिल रही है।
ओके, तो सेविंग इन्वेस्टमेंट की बातें करी, अभी wealth पे आते हैं। wealth मतलब ऐसी एसेट जिससे एडिशनल इनकम क्रिएट हो रही है। नेशनल wealth के अंदर दो प्रकार होते हैं, एक है रिप्रोड्यूसिबल एसेट, जैसे कि मशीन बिल्डिंग, नेचुरली रिप्रोड्यूसेबल उस अनुसंधान में नहीं, बट एक मशीन टूट गई तो नहीं आप बना सकते हैं, बिल्डिंग नहीं खड़ी कर सकते हैं, लाइक that, और उसकी मदद से फिर और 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 इनकम बना सकते हैं। And second is called non reproducible asset, जैसे कि ये मिनरल है, land, free gifts of nature and like that. एक और बात, जब नेशनल wealth की हम लोग गिनती करें तो वहाँ डोमेस्टिक रेसिडेंट की एसेट की गिनती हम नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, आपने बैंक के अंदर 1 लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट में डाले हैं तो वो आपके लिए फाइनेंशियल एसेट हो गया, बट बैंक के लिए तो वो एक प्रकार की लायबिलिटी है, राइट? NDTL वो सब याद करो। सो डोमेस्टिक रेसिडेंट की एसेट होगी तो उसके सामने किसी की liability, so they will offset each other, इसलिए नेशनल wealth में उसकी गिनती नहीं करते। लेकिन इस प्रकार के कोई रेसिडेंट है, उन्होंने विदेश में जाके कोई निवेश किया है तो उनकी फॉरेन एसेट उसको यहाँ गिनती में लेते हैं। अब ऐसा क्यों, कैसे, अपने लिए काम का नहीं, बस मैंने जो बताया बाल की खाल इधर नहीं खींचनी, हमने बस रटा मार लेना है। नेशनल wealth उसकी ये कंसेप्ट है। ओके, सो हमने ये चार चीज़ देख ली, consumption, सेविंग, इन्वेस्टमेंट, wealth. और उस हिसाब से अपने जो Microeconomics उसका छठा वाला चैप्टर consumption utility, वहाँ ये चीज़ें तो देख ही ली हमने, consumption, सेविंग, इन्वेस्टमेंट, wealth. अभी लास्ट एक चीज़ समझनी है, production possibility curve, और ये अपना Microeconomics खत्म। production possibility curve मतलब इकोनॉमी की एक समस्या है। इकोनॉमी प्रॉब्लम क्या है कि wants are unlimited, मुझे खाना चाहिए, मुझे ये कपड़े चाहिए, XYZ, but the resources are limited. सभी अपनी wants को पूरा नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास अगर लकड़ी है तो उससे या तो मैं बंदूक के हैंडल बना सकता हूँ या स्टडी के लिए ये चेयर बना सकता हूँ, दोनों एक साथ तो नहीं बन सकती, है ना। तो मतलब कौन सी चीज़ बनानी चाहिए इकोनॉमी में और कितनी बनानी चाहिए, उसका आप इस प्रकार से दो चीज़ों के लिए प्लॉटिंग करोगे, then you will get production possibility curve. और वो एक प्रकार का इस तरह से कॉन्केव फ्रॉम ओरिजिन बनेगा, मतलब कि ये सारी लकड़ी की मदद से मैं केवल बंदूकों के हैंडल बनाऊं, कोई भी कुर्सी नहीं, तो यहाँ ऊपर से शुरू होगा, मतलब कि 0 1, और फिर यहाँ नीचे आएगा तो कि मैं केवल कुर्सियाँ बनाऊँ, बंदूक की एक भी हैंडल नहीं, तो I think that will be 1 0, और ये बीच में इस प्रकार से चलेगा। और यहाँ हर एक पॉइंट पे आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पता चलेगा कि अगर मैं इतनी बंदूक के हैंडल बनाऊंगा तो सामने मेरे को इतनी कुर्सियाँ छोड़ देनी पड़ेंगी। So that is called production possibility curve, it is concave from origin, जिसकी मदद से और भी हमको प्रश्न होते हैं। एक तो कितना उत्पादन करना है, फिर लेबर से कराएं कि मशीनरी कैपिटल इंटेंसिव से कराएं। फॉर एग्जाम्पल, ये कुर्सियाँ बनानी है तो कारपेंटर को रख सकते हैं and it is beneficial also कि उनको रोजगार मिल जाए। लेकिन अगर बंदूकों के हैंडल बनाने हैं तो फिर वहाँ पर कारपेंटर रखना उचित नहीं होगा, क्योंकि फिर वो हर एक हैंडल उसी बारीकी से उसी यूनिफॉर्म वेट शेप में नहीं बना पाएगा, और फिर अलग अलग हैंडल बने तो निशाना लगाने में वो यूनिफॉर्मिटी नहीं आएगी। सो यहाँ पर ये अपेक्षित है कि मशीनरी से, कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री से उत्पादन किया जाए। So that is also one question.
फिर कि हम किसके लिए उत्पादन करें, बच्चों के लिए ह्यूमन रिसोर्स बनाने तो कुर्सियाँ बनाएं, या फिर देश की सुरक्षा बढ़ानी है तो बंदूकें बनाएं। यहाँ पर सब्सिडाइजेशन करें कि नहीं, लग्जरी टैक्स इंपोज करें कि नहीं, हमारा फोकस क्या होना चाहिए। केवल इकोनॉमिक ग्रोथ, बंदूक के हैंडल भी बनाए तो आप ये बोल सकते हैं हमारा जीडीपी इतना बढ़ गया, बट सामने क्या डेवलपमेंट बढ़ेगा, है ना, गरीबी कम होगी। अगर कुर्सियाँ स्टडी के लिए बना दी तो लोग पढ़ के होशियार होकर आगे बढ़ गए, then will say कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हुआ एंड लाइक that. सो ये सारी चीज़ें वहाँ पे आती रहती हैं। फिर उसे और खींच के ले जाएंगे तो अलग अलग इकोनॉमिक्स, उनके बुक्स, आइडियाज़, इस प्रकार के सवाल कुछ बार UPSC मैच the following करके पूछ लेती है। तो मैंने ये लिस्ट कुछ बनाया है, एरिस्टोटल तो उसने ये विभावना दी थी, एडम स्मिथ उसकी ये वाली किताब और उसने ये विभावनाएं दी थी, अल्फ्रेड मार्शल, केन्स। मैं ये सारी चीज़ें पढ़ूंगा नहीं, आप घर पे देख लेना, this list is not exhaustive, कहीं कुछ पूछ ले मैच the following बोल के। सो लाइक that अपना जो चौथा पिलर था सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी, वहाँ पर Microeconomics की जो 6 सब चैप्टर्स वो हमने समझ लिया। एंड अकॉर्डिंगली हम जो यहाँ अपनी गाड़ी अटकी है फोर्थ पिलर में, वहाँ agriculture, manufacturing and micro economics is over. अगली बार मिलेंगे तो ये जीडीपी इन्फ्लेशन हार्डली 30-40 मिनट्स की वो बात है, तब वो खत्म। एंड लाइक that पांचवा पिलर हम खत्म कर ले, चौथा पिलर खत्म कर लेंगे। उसके बाद ये अपना इंफ्रास्ट्रक्चर पेरिस समिट पांचवा पिलर और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट छठा पिलर, ढाई ढाई मतलब 5 घंटे, इसलिए कुल मिला के 6 घंटे से कम में अब बाकी का काम खत्म हो जाएगा।